हेलो एवरीबॉडी, मैं Pankaj Soni Pankaj Edutech YouTube channel में आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज 31 दिसंबर 2021 है और आज इस साल की आखिरी शाम है और ये वीडियो मैं आपके लिए शूट कर रहा हूँ। ये वीडियो आपके लिए एक गिफ्ट है जिसमें आप नए साल में स्टॉक मार्केट में प्रवेश करते समय उस स्टॉक का चुनाव करें जिसमें आपको नुकसान ना होने की संभावना हो, या तो दूसरे शब्दों में कह सकते हैं कि नववर्ष में आप ऐसे स्टॉक का सिलेक्शन करें जिसमें आपको नुकसान हो ही ना, ऐसी गारंटी वाला स्टॉक मैं आपको बताने जा रहा हूँ। ये नए साल में आपको अच्छा प्रॉफिट कराएगा। उस स्टॉक के बारे में हम फंडामेंटल और टेक्निकल रिसर्च करेंगे और स्टॉक का मार्केट के बारे में आप काफ़ी चीज़ें सीखने वाले हैं। तो ये वीडियो आप शुरू से लेकर अंत तक देखेंगे, स्किप नहीं करेंगे। वीडियो देखना पूरा ज़रूरी है क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से आप अपना करियर बनाएंगे, आपको कमाई भी करनी है और नया साल की शुरुआत भी अच्छे से करनी है। तो इस सबसे पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे कि आपको स्टॉक मार्केट के अच्छे-अच्छे वीडियो, इसकी अपडेट्स समय पर मिलती रहें। साथ ही बेल बटन को हिट करिए जिससे कि आपको सभी नोटिफिकेशन टाइम पर मिले। साथ ही इस वीडियो को एक लाइक करना तो बनता है। अगर आपके कुछ फीडबैक्स हैं और आप हमें कुछ पूछना चाहते हैं या बताना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। इस वीडियो को अपने दोस्तों, मित्रों, प्रियजनों, परिवारजनों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए जिससे इस वीडियो के माध्यम से वो काफ़ी कुछ सीख सकें और उनको घर बैठे कमाई करने का अच्छा अवसर मिल सके। तो ये वीडियो मेरी तरफ से मेरे सब्सक्राइबर्स व और उन लोगों के लिए जो सब्सक्राइबर नहीं भी हुए हैं और मेरे सब्सक्राइबर बनने जा रहे हैं, उनके लिए मेरे, अ, मेरी तरफ से एक छोटा सा गिफ्ट। और ये वीडियो आप दूसरों को भी गिफ्ट कर सकते हैं जिससे कि वो काफ़ी कुछ सीख सकें और नव वर्ष 2022 में यानी कि 2022 में वो एक अच्छी शुरुआत कर सकें अपने करियर के लिए, घर बैठे कमाई करने और बहुत कुछ सीखने के लिए। तो नव वर्ष की शुभकामनाओं के साथ चलिए हम एक स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल वाला स्टॉक डिस्कस करने जा रहे हैं।
मैं स्वयं स्टॉक में निवेश, म्यूचुअल फंड में निवेश, फिक्स डिपॉजिट जैसी चीज़ें ग्रो वेबसाइट के माध्यम से करता हूँ। इस वेबसाइट को आप लैपटॉप या डेस्कटॉप कंप्यूटर पर ओपन कर सकते हैं। इसकी मोबाइल ऐप आप एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन पर डाउनलोड करके स्टॉक में बहुत आसानी से और जल्दी निवेश कर पाएंगे। तो अगर आपने ग्रो में अभी तक अपना अकाउंट ओपन नहीं किया है तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक दे दी है, उसको क्लिक करके आप आसानी से ग्रो में अकाउंट ओपन कर सकते हैं। अगर आपको किसी प्रकार की कोई समस्या होती है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं या मुझे कॉल कर सकते हैं। मेरा नंबर भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो चलिए आज के स्टॉक की चर्चा करते हैं। और आज का जो स्टॉक है मेरा फेवरेट स्टॉक है और इसके प्रोडक्ट्स मैं तो इस्तेमाल करता हूँ, साथ ही पूरी दुनिया करती है, आप भी करते होंगे। तो जब आप इसके प्रोडक्ट्स को इस्तेमाल करते हैं तो इसके स्टॉक को ख़रीदने में क्या हर्ज है। और ये स्टॉक है BRITANIA INDUSTRIES. ब्रिटानिया के बारे में ऐसा कोई नहीं है जो ना जानता हो। ब्रिटानिया के प्रोडक्ट्स बच्चे बहुत पसंद करते हैं, इसके बिस्किट्स और दूसरे प्रोडक्ट्स भी, बेकरी प्रोडक्ट्स भी बहुत ज़्यादा पॉपुलर हैं बच्चों के लिए और बड़ों के लिए भी। तो चलिए जानते हैं आज सब कुछ BRITANIA INDUSTRIES के बारे में। आज 31 दिसंबर 2021 की शाम है, मार्केट बंद हो चुका है और इस स्टॉक ने क्लोजिंग दी है 3606 रुपीज़ की। और आज के दिन देखेंगे तो इसमें 0.90% की बढ़त दर्ज की गई है, तेज़ी देखी गई है। अगर वन वीक की बात करें तो वन वीक में इसने 1.29% का रिटर्न दिया है। वन मंथ की अगर बात करें तो इसने 1.56% का रिटर्न दिया है। वन ईयर की बात करें तो 0.71% का रिटर्न दिया है। थ्री इयर्स की बात करें तो 16.13% का रिटर्न दिया है। और फाइव इयर्स की बात करें तो इसने एक शानदार रिटर्न दिया है 148.60%, फाइव इयर्स में इसने रिटर्न दिया है। तो इस स्टॉक को देखकर आपने अंदाज़ा लगा लिया होगा कि इसको अगर मैंने वन डे पर क्लिक किया, वन वीक पर क्लिक किया, one month, one year, three year, five year पर क्लिक किया तो ये पूरा चार्ट आपको ग्रीन दिखा। मतलब इस स्टॉक पर आप भरोसा कर सकते हैं कि ये स्टॉक आपको कभी भी नुकसान नहीं कराएगा और लॉन्ग टर्म में तो ये आपको माला माल करने वाला स्टॉक है। चलिए अब इसके इस चार्ट को समझने का प्रयास करते हैं। देखिए, ये स्टॉक जो है, स्टॉक मार्केट में शुरू हुआ और डेट थी 6 जनवरी 2017 और इसका स्टॉक प्राइस था one thousand four hundred forty seven rupees forty eight पैसे। तो जब ये स्टॉक चलना शुरू करता है तो थोड़ा ऊपर जाता है और फिर नीचे गिरता है, थोड़ा सा ही नीचे गिरता है, ज़्यादा ऊपर जाता है, थोड़ा सा नीचे गिरता है, ज़्यादा ऊपर जाएगा थोड़ा सा नीचे गिरेगा, ज़्यादा ऊपर जाएगा थोड़ा सा नीचे गिरेगा और फिर उससे कहीं ज़्यादा ये ऊपर जाएगा। यहाँ पर थोड़ा कंसोलिडेट हुआ है, ये देखिए यहाँ लंबे समय तक थोड़ा कंसोलिडेट हुआ, फिर इसने एक बहुत ऊपर छलांग लगाई और फिर वो इतना नीचे नहीं आया। फिर यहाँ पर थोड़ा कंसोलिडेट हुआ, देखिए कहाँ तक कंसोलिडेट हुआ, ये 7 अगस्त 2020 और, और ये तारीख है 21, तो एक साल तक कंसोलिडेट हुआ और फिर उसने एक ऊंची छलांग लगाई। मतलब ये एक साल तक कंसोलिडेशन फ़ेज़ में रह सकता है और उसके बाद एक लंबी छलांग लगा देता है और अपने इन्वेस्टर्स को मालामाल कर देता है। तो ऐसा ही स्टॉक आप अपने पोर्टफोलियो में ज़िंदगी भर के लिए रख सकते हैं। ये स्टॉक ग्रोथ में तो आपको प्रॉफिट देगा ही, साथ ही तगड़ा डिविडेंड भी देता है, जिससे कि बीच-बीच में भी आप अपनी आवश्यकताओं को पूरा कर सकें और बाकी तो इसकी ग्रोथ होती ही रहेगी। तो ये बहुत ही शानदार स्टॉक है। अब चलिए हम इसका टेक्निकल भी देख लेते हैं। टेक्निकल चार्ट मैंने इसका ओपन कर दिया है, थोड़ा उसको भी समझ आइए। वैसे तो आपको लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर बनना है इसके लिए, इसके लिए, लेकिन थोड़ा टेक्निकल नॉलेज भी आपको होना चाहिए। तो देखिए ये कैंडलस्टिक चार्ट है BRITANIA INDUSTRIES का, और ये देखिए ये जो है 200 मूविंग एवरेज की लाइन है और ये स्टॉक जो है अपने 200 मूविंग एवरेज के ऊपर ही ट्रेड कर रहा है। 3227 ये आपकी बेस्ट बाइंग हो सकती है। अगर कभी स्टॉक जो है 3227 तक गिरता है तो उस पर आप जमकर खरीदारी इस स्टॉक में कर सकते हैं लॉन्ग टर्म के लिए। और अभी जो है स्टॉक जो है 50 डे मूविंग एवरेज पर आपको मिल रहा है, तो इसमें आप इन्वेस्ट करके शॉर्ट टर्म में प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। मैं बता सकता हूं कि आप प्रॉफिट कहां पर बुक करेंगे। ये देखिए ये 50 डे का मूविंग एवरेज, एवरेज है और ये प्राइस जो है 3606 का है। इस पर आप शॉर्ट टर्म के लिए स्टॉक को बाई करिए और मैं आपको टारगेट भी बता देता हूं। और यहाँ पर आप जो है प्रॉफिट बुक कर पाएंगे। ये है 4126, 4126 पर आप शॉर्ट टर्म के लिए प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। और इससे भी आगे आप होल्ड करेंगे तो इससे ऊंचे के, इससे ज़्यादा हायर लेवल पर भी आपको टारगेट मिल सकते हैं, जैसे 4500, 4600 तक भी लॉन्ग टर्म में आपको टारगेट अचीव करा सकता है।
तो इस तरह से टेक्निकल भी आप सीखिए और टेक्निकल जब आप सीख जाएँगे तो आप शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग भी इसमें कर पाएँगे तो और कई गुना मुनाफा कमाने के अवसर आपको मिल सकेंगे। अब हम इसके ओवरव्यू की बात करेंगे। परफॉर्मेंस इसकी कैसी रही ये देख लेते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, टुडेज लो इसने बनाया है 3569 रुपीज़ का और आज हाई बनाया है 3623 का और हाई बनाने के बाद ये थोड़ा सा नीचे गिर गया है। 52 वीक लो जो है इसका 3305 रुपीज़ है और 52 वीक हाई जो है 4153 का है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि ये जो स्टॉक है अपने 52 वीक हाई से काफ़ी नीचे गिर चुका है, जो कि इसको बेस्ट अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करते हैं कि आप इसमें बाई करें, क्योंकि ऐसे स्टॉक में गिरावट का फ़ायदा हमें उठाना चाहिए और इस स्टॉक में जितनी भी गिरावट हो, जितनी ज़्यादा गिरावट हो, उतनी ही ज़्यादा हमें क्वांटिटी को इसमें ऐड करना चाहिए। तो ये एक अच्छा मौका है कि अपने 52 वीक्स हाई से काफ़ी गिर चुका है और ऐसे में आप खरीदारी कर सकते हैं। ओपन प्राइस जो है इसका 3586 रुपीज़ का है, प्रीवियस क्लोज है 3573.90। इसका वॉल्यूम जो है two lakh forty four thousand two hundred seven का। ये एक हाई वॉल्यूम स्टॉक है, लार्ज कैप है, ब्लू चिप कंपनी है, निफ्टी फिफ्टी का स्टॉक है। तो इसमें आप आराम से खरीदारी करिए, आंख बंद कर खरीदारी करिए, मेरे वीडियो पर विश्वास करिए, इसमें आपको तगड़ा मुनाफा होने वाला है और बिना घबराए आप इसमें खरीदारी कर सकते हैं। ये स्टॉक अपने बच्चों के लिए खरीद सकते हैं, जब वो बड़े हो जाएँगे और उनकी हायर एजुकेशन के लिए, तब आप इसमें एक एफडी की तरह निकाल सकते हैं इसको और इसको किसी दूसरे काम में ले सकते हैं जिसमें भी आप चाहें। तो एफडी से तो बहुत ही अच्छा रिटर्न देने वाला ये स्टॉक है। इसकी वैल्यू जो आज ट्रेड हुई है वो है 88 करोड़ की। अब चलिए जानते हैं कि इस स्टॉक के बारे में एनालिस्ट का क्या कहना है। तो स्टॉक के फंडामेंटल्स मजबूत ही हैं, तो एनालिस्ट भी खरीदारी की ही सलाह देंगे। तो जैसा आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पर, हम चर्चा कर रहे हैं एनालिस्ट की राय। तो इसमें जो है 67% एनालिस्ट इसको बाई करने की सलाह दे रहे हैं, 25% होल्ड करने के लिए सलाह दे रहे हैं और बहुत ही कम एनालिस्ट जो हैं इसमें सेल करने की सलाह दे रहे हैं, वो है 8%। इस स्टॉक के बारे में 36 एनालिस्ट ने इसके फंडामेंटल्स और टेक्निकल्स की जाँच करके ये रिपोर्ट आपको दी है। अब जो है हम इसके फंडामेंटल्स जान लेते हैं कि इनके फंडामेंटल्स कैसे हैं और आपको भी सीखना चाहिए कि किसी के, किसी स्टॉक के फंडामेंटल्स को कैसे समझा जाए। तो आज आप ये आसान शब्दों में सीखने वाले हैं। इसकी मार्केट कैप जो है eighty six thousand 84 करोड़ की है। इसका मतलब ये एक लार्ज कैप कंपनी है। पी रेशियो जो है 46.17 का है। तो जिस स्टॉक का पी 20 से ज़्यादा होता है वो एक महँगा स्टॉक होता है। ये प्रीमियम वैल्यूएशन पे आपको मिल रहा है, मतलब ये ज़्यादा महँगा स्टॉक आपको मिल रहा है इस कीमत पर, क्योंकि इसका पी रेशो 46.17 है। लेकिन जो क्वालिटी स्टॉक्स होते हैं, ग्रोथ स्टॉक होते हैं, तो वो प्रीमियम वैल्यूएशन पर ही आपको मिलते हैं। इसमें वो सस्ते मिलने की संभावना उनकी बहुत कम होती है। इसका पीबी रेशियो जो है 24.26 है। इसका मतलब ये स्टॉक जो है अपने इंटरेस्टिंग वैल्यू से 24 टाइम्स ज़्यादा वैल्यू पर ट्रेड कर रहा है और महँगा भी मिल रहा है। इसका इंडस्ट्री पी जो है 22.04 है। तो ब्रिटानिया का स्टॉक जो है अपने इंडस्ट्री पी से काफ़ी महँगे में ट्रेड कर रहा है, क्योंकि इसमें क्वालिटी है, ग्रोथ है और अच्छा स्टॉक है, तो लोग इसको महँगे में भी खरीदना चाहते हैं। आप जानते हैं कि मार्केट में वही चीज़ें महँगी होती हैं जिनमें क्वालिटी होती है। आर ओ ई जो है इसका 46.89% है, जो कि बहुत अच्छी बात है। अगर किसी का रिटर्न ऑन इक्विटी 20% से ज़्यादा है, 15% से भी ज़्यादा है, तभी वो एक अच्छा स्टॉक माना जाता है। ई पी एस जो इसका forty six point, sixty six point one six है, जो कि अच्छी बात है। इसकी डिविडेंड यील्ड गजब की है, 4.55%। ये स्टॉक ग्रोथ तो आपको देता ही है, ग्रोथ की तो गारंटी है, साथ में डिविडेंड भी बहुत अच्छा देता है। इस कारण से ये मेरा फेवरेट स्टॉक है। 4.55% की तो ये आपको डिविडेंड यील्ड ही दे रहा है। इसकी बुक वैल्यू जो है 74.85 की है। चलिए अब हम इसके फाइनेंशियल्स को देखते हैं कि इनके फाइनेंशियल्स कैसे हैं। तो पहले हम क्वार्टरली बेस पर इनके फाइनेंशियल्स की चर्चा कर लेते हैं। सितंबर 20 में इनका रेवेन्यू था 3419। दिसंबर 20 में इन्होंने जो रेवेन्यू जनरेट किया उसमें थोड़ी सी गिरावट आई 3166। मार्च 21 में इनके रेवेन्यू में थोड़ी सी और गिरावट आ गई 3131। जून 21 में इनका रेवेन्यू बढ़कर हो गया 3403। इन्होंने रिकवर किया अपने रेवेन्यू को और सितंबर 21 में इन्होंने अपने पुराने रिकॉर्ड तोड़ दिए और एक नया रिकॉर्ड बनाया रेवेन्यू का 3607 रुपीज का। ये सभी फिगर्स करोड़ में है, ये बात ध्यान रखिए, 3607 करोड़। अब प्रॉफिट देख लेते हैं इनका। क्वार्टर ऑन क्वार्टर प्रॉफिट आप देख रहे हैं, सितंबर 20 में इनको गजब का प्रॉफिट हुआ था 498 करोड़ का। ये सभी फिगर्स जो है करोड़ में है। दिसंबर 20 में इनको प्रॉफिट हुआ था 4456 का। मार्च 21 में 364 का प्रॉफिट हुआ। जून 21 में इनका प्रॉफिट बढ़कर हो गया 390 और सितंबर 21 में इनका प्रॉफिट हो गया 384।
ये क्वार्टर ऑन क्वार्टर इनके प्रॉफिट जो हैं कम या ज़्यादा होते रहते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा गिरावट इनके प्रॉफिट में नहीं होती है। नेटवर्थ की बात करें तो सितंबर 20 में इनकी नेटवर्थ थी 2674, मार्च 21 में इनकी नेटवर्थ हो गई 3548 जो कि एक रिकॉर्ड है, और सितंबर 21 में इनकी प्रॉफिट नेटवर्थ कम हो गई 1803 जो कि इसमें थोड़ा गिरावट दर्ज की गई है इस क्वार्टर में। अब हम ईयर ऑन ईयर की बात करें तो इनका रेवेन्यू जो है तेज़ी से बढ़ रहा है। ईयर ऑन ईयर रेवेन्यू में काफ़ी अच्छी प्रोग्रेस है, जैसा कि आप देख भी रहे हैं। ये सारे फिगर्स जो हैं करोड़ में हैं। 2017 में इनका जो रेवेन्यू था वो था 9324, 2018 में इनका रेवेन्यू बढ़ गया 9990, 2019 में इनका रेवेन्यू बढ़ गया 11055, 2020 में इनका रेवेन्यू फिर से बढ़ गया 11600 और 2021 में इनका रेवेन्यू बढ़कर हो गया 13,136 जो कि बहुत अच्छे फिगर्स हैं और इसको देखकर तबीयत खुश हो जाती है कि ये इस तरह के प्रॉफिट जनरेट करते हैं। प्रॉफिट देखिए अब 2000 प्रॉफिट में भी अच्छी खासी ग्रोथ हमें नज़र आ रही है ईयर ऑन ईयर बेसिस पर और ये काफ़ी अच्छा रिजल्ट दिया है इन्होंने ईयर 2021 में। तो चलिए इनको इनके प्रॉफिट भी देख लेते हैं। 2017 में इन्होंने प्रॉफिट जनरेट किया था 884 करोड़ का। ये सभी जो फिगर्स जो हैं करोड़ में हैं। 218 में इन्होंने प्रॉफिट जनरेट किया 1004, 2019 में 1159, 2020 में 1403 और 2021 में उन्होंने एक रिकॉर्ड बनाया प्रॉफिट जनरेट करने का और वो हो गया 1864। चलिए हम इनकी नेटवर्थ भी देख लेते हैं कि नेटवर्थ कैसी रही। तो नेटवर्थ तो आप यहाँ देख रहे हैं कि 2017, 18, 19 और 20 में ज़बरदस्त ग्रोथ इनको मिली हुई है, ये अच्छी ग्रोथ कर रहे हैं। लेकिन अभी थोड़ा सा 2021 में थोड़ा डिक्लाइन हुआ है इनकी नेटवर्थ। तो चलिए हम इसकी चर्चा करते हैं। 2017 में इनकी नेटवर्थ थी 2696, 2018 में 3406, 2019 में 4253, 2020 में 4403 और 2021 में 3548 की इनकी नेटवर्थ रही। चलिए आगे हम इस डिस्कस करेंगे इस कंपनी के बारे में कि इनके कारोबार कैसा है, क्या काम करते हैं ये, कहाँ इनका बिजनेस फैला हुआ है, ये सब चीज़ें आप जानने वाले हैं। वीडियो को अंत तक जरूर देखिए क्योंकि इससे आप BRITANIA INDUSTRIES के बारे में पूरी तरह से जान जाएंगे। तो स्टॉक में तो निवेश करेंगे ही, साथ ही आपका जनरल नॉलेज भी बढ़ जाएगा और आगे आप इसके बारे में डिसीजन स्वयं ले पाएंगे। तो अबाउट कंपनी जानते हैं कि Britannia Industries Limited is a food company which is engaged in the manufacture of biscuit, cake and rusk. जैसा कि आप जानते हैं कि ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज एक फूड प्रोसेसिंग कंपनी है जो कि बिस्किट बनाती है। इनके बिस्किट हम लोग खाए भी हुए हैं, हमारे बच्चे भी खाते हैं, आप लोग भी इनके केक और रस्क रस्क तो पसंद करते ही होंगे। ये मार्केट में बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। The company operates through the food segment which comprises bakery and dairy products. The company products brands under biscuit category include Good Day, Crackers, Nutrichoice, Marigold, Tiger, Milk Bikis, Jim Jam, Plus, Treat, Bourbon, Little Hearts, Pure Magic and Nice Time. Its products under breads include whole wheat breads, wild sandwich breads and bread assortment. Its products under dairy category include cheese, fresh dairy and accompaniments. Its products under cake category include bar cakes, veg cakes, chunk cake, nut and raisin, romance and muffins. Its product under rusk category include premium bake. The products of the company are exported across the world, which include Gulf Cooperation Council countries, GCC, African countries and American countries. Its subsidiaries include Mana Foods Private Limited and International Bakery Products Limited. तो जैसा आप देख पा रहे हैं कि जो BRITANIA INDUSTRIES का कारोबार है तो इनके प्रोडक्ट्स बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हैं बच्चों के बीच में, बड़ों के बीच में भी, और इनका कारोबार ना केवल हमारे भारत में बल्कि विदेशों में भी और कई महाद्वीप में इनका जो कारोबार है फैला हुआ है और ये बहुत अच्छा बिजनेस रन कर रहे हैं। इनकी जो पेरेंट कंपनी है ब्रिटानिया इंडस्ट्री लिमिटेड के नाम से रजिस्टर्ड है। ये कंपनी स्थापित हुई थी 1918 में, तो आप मान सकते हैं कि भारत की आज़ादी के पहले ये ब्रिटानिया कंपनी जो है भारत में कारोबार कर रही है 1918। तो ये जो है 100 साल से पुरानी कंपनी है, 100 साल से ज़्यादा पुरानी कंपनी है। इसके मैनेजिंग डायरेक्टर जो हैं मिस्टर वरुण बेरी हैं और इसका एनएसई सिंबल जो है ब्रिटानिया के नाम से रजिस्टर्ड है एनएसई में। ये इनके कुछ प्रोडक्ट्स हैं जिनको आप यूज करते होंगे और आपके घर में आते भी होंगे और सबसे ज़्यादा स्वादिष्ट होते हैं इनके प्रोडक्ट्स, पॉपुलर होते हैं।
शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर बात करें तो प्रमोटर्स ने इस पर बहुत अच्छी खासी होल्डिंग बना के रखी है और ये है 50.55 परसेंट की होल्डिंग, जो कि बहुत अच्छी बात है कि प्रमोटर्स ने इतनी होल्डिंग BRITANIA INDUSTRIES में लेके रखी है। रिटेल एंड अदर्स की होल्डिंग है 20.38 परसेंट की होल्डिंग है। फॉरेनर्स ने भी, फॉरेन इंस्टीट्यूशंस ने भी अच्छी खासी होल्डिंग बना के रखी है और ये है 17.65 परसेंट। अब हम म्यूचुअल फंड की बात करेंगे कि कौन-कौन से म्यूचुअल फंड ने इस पर निवेश किया हुआ है। तो टॉप म्यूचुअल फंड्स की हम बात करेंगे कि Mirae Asset Great Consumer Fund 3.55 percent की इन्होंने होल्डिंग लेके रखी है इस स्टॉक में। Mirae Asset tax saver fund में ने 1.33 परसेंट की होल्डिंग है। Aditya Birla Sun Life India ने BRITANIA INDUSTRIES की 1.26 परसेंट की होल्डिंग लेके रखी है और SBI blue chip direct plan ने 1.06 परसेंट की होल्डिंग लेके रखी है। तो इससे पता चल गया कि जो BRITANIA INDUSTRIES है एक ब्लू चिप कंपनी है, एक ऐसी कंपनी जो कंसिस्टेंट ग्रोथ रखती है और प्रॉफिट कराती है और आगे भी इनमें प्रॉफिट रहने की उम्मीद रहती है और ये कंपनी में पैसा लगाने पर नुकसान होने की संभावना ना के बराबर होती है। इन्हें ही ब्लू चिप कंपनी कहा जाता है। तो चलिए अब हम इनके टारगेट डिस्कस कर लेते हैं कि क्या टारगेट निकल कर आ रहे हैं BRITANIA INDUSTRIES में। तो इसके लिए मैं आपको लेकर आया हूँ business line brokers call Britannia Industries. तो ब्रोकर्स का क्या कहना है BRITANIA INDUSTRIES के बारे में, जैसे कि आप इसकी खरीदारी आराम से कर सकें, बिना डरे कर सकें और प्रॉफिट कमा सकें। तो एडबी कैपिटल BRITANIA INDUSTRIES को बाई करने की सलाह दे रहे हैं और इन्होंने टारगेट दिया है 4507 का इन्होंने टारगेट फिक्स किया है। करंट मार्केट प्राइस जो है 3697 पर इन्होंने खरीदारी के लिए बोला है। तो इस प्राइस से अगर मार्क BRITANIA INDUSTRIES के स्टॉक प्राइस कम हो जाता है या स्टॉक प्राइस गिर जाते हैं, तब आपके पास और भी अच्छे अवसर होते हैं कि इसको आप कम प्राइस में खरीद सकें। तो अगर अभी मार्केट इससे डाउन है, करंट मार्केट प्राइस जो उन्होंने दिया हुआ है, तो उस पर भी आप खरीदी करके चल सकते हैं। तो ब्रोकर्स का क्या कहना है उसकी रिपोर्ट भी हम पूरी पढ़ेंगे और समझेंगे कि क्यों इन्होंने इतना लंबा टारगेट जो है BRITANIA INDUSTRIES के लिए दे के रखा है। तो चलिए हम इनकी पूरी रिपोर्ट पढ़ने जा रहे हैं और समझने जा रहे हैं। BRITANIA Industries B R I T Q two F Y twenty two result was below our estimates. जो इनके रिजल्ट्स आए हैं Q2 के रिजल्ट्स, तो हमारे एस्टिमेट्स से कम है। ये तो सही बात है, जैसा कि मैंने आपको ग्राफ में दिखाया था कि इनके प्रॉफिट कम हुए हैं, इनके रेवेन्यू कम हुए हैं इस क्वार्टर में, ठीक है, वो तो आप देख चुके हैं। तो कम है, ये बात सही है, जो कि एस्टिमेट था कि कम नहीं होने चाहिए थे, फिर भी कम हुआ है। तो रेवेन्यू ग्रोथ at 6% YOY on a high base of 12% is healthy. लेकिन क्वार्टर के क्वार्टरली रिजल्ट तो बिलो एस्टिमेट्स हैं, लेकिन year on result, year on year जो रिजल्ट्स हैं वो बहुत अच्छे हैं, जैसा कि मैंने आपको पहले ग्रो की वेबसाइट में आपको दिखा चुका हूँ। However, a steep contraction in gross margin led to a higher than expected decline in PAT. Positively, uh, BRITANIA INDUSTRIES expects to offset the impact of inflation both by taking price hike to the tune of one-third and grammage reduction two-third by the end of FY22. During Q2 FY22, Britannia has taken a 4% price hike and expects benefit from grammage reduction to flow. H2 FY22 distribution expansion in tracking well. तो ये प्रॉफिट ज़्यादा जनरेट करने के लिए ये अपने प्रोडक्ट्स में 4% की प्राइस हाइक करने वाले हैं, क्योंकि इन्फ्लेशन हुआ है। इन्फ्लेशन होने से जो जो रुपी की जो वैल्यू है वो कम हो गई, तो अब इनको अपने प्राइस बढ़ाने पड़ेंगे और जब ये प्राइस इंक्रीज कर देंगे, 4% प्राइस इंक्रीज कर देंगे, तो इनका प्रॉफिट भी बढ़ जाएगा और जब प्रॉफिट बढ़ जाएगा तो कंपनी के स्टॉक प्राइस में उछाल आएगा। BRITANIA INDUSTRIES expects rural to outperform urban through distribution expansion and penetration. In rural market, share gains stood at 2.5x versus urban during Q2 FY22. तो BRITANIA INDUSTRIES रूरल एरियाज को टारगेट कर रहे हैं FY22 में, जिससे कि इनको 2.5x ग्रोथ मिलने की संभावना है। Modern trade grew 10% higher than the traditional channel. However, the company expects lower volume growth due to inflation and reduction in gram-, grammage during H2 FY22. And finally, इधर पर आपको समझना है। Accordingly, we have trimmed our EPS estimates by 6 to 13%. तो इसमें EPS का मतलब होता है अर्निंग पर शेयर। तो इसमें कितनी ग्रोथ नजर आ रही है? 6 टू 13% की ग्रोथ नजर आ रही है आने वाले साल 2022 और 23 में। We have introduced FY24 in our estimates. तो इन्होंने FY24 के लिए भी अभी से एस्टिमेट तैयार कर लिया है। We maintain our bullish view on the company. और ये BRITANIA INDUSTRIES पर जो इडबी कैपिटल है, ब्रोकरेज फर्म है, इस कंपनी पर बुलिश है, मतलब ये खरीदारी की राय दे रहे हैं और खुद भी खरीद रहे हैं। We maintain buy rating and our revised target price stand at 4507 का इन्होंने रिवाइज टारगेट दिया है और पहले इन्होंने टारगेट प्राइस दिया था 4351, जो कि इन्होंने इस टारगेट को इस टारगेट से जो नया टारगेट है उसमें इंक्रीज किया है। ये पुराना टारगेट है और ये नया टारगेट है। नए टारगेट में इन्होंने इसके स्टॉक प्राइस को ज़्यादा बताया है, जिससे कि आपको अधिक प्रॉफिट भी मिलेगा। तो बताइए, आपको अगर आपकी कुछ क्यूरी है तो आप मुझे कमेंट करिए। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe my channel, then comment on the video. इस वीडियो को देखने के बाद आपके मन में क्या फीडबैक आ रहा है वो आप हमें कमेंट करके बताइए। अगर आपकी कुछ क्यूरी है तो वो भी हमें कमेंट करिए। And please like our video, आप हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, जिससे कि यूट्यूब के भी पता चले कि मैं एक फाइनेंशियल जानकारी जो है, इंफॉर्मेशन जो है पब्लिक तक पहुंचा रहा हूं। और ये तो अच्छा काम है और आपको इस वीडियो को लाइक करना चाहिए, मेरे हार्डवर्क को अप्रिशिएट करना चाहिए। और साथ ही इस वीडियो को आप दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करिए, जिससे कि ये महत्वपूर्ण जानकारी पब्लिक तक पहुंचे, आपके प्रियजनों तक पहुंचे और इस वीडियो के माध्यम से वो अधिक से अधिक फ़ायदा उठा सकें और अपना जनरल नॉलेज भी बढ़ा सकें। And last I want to say thank you very much for watching my video. आपने अपना कीमती समय निकाल कर हमारे वीडियो को देखा और ये हमारे लिए एक एप्रिसिएशन है कि आपने हमारे वीडियो को पूरा देखा। So thank you very much. We will meet on our next video. So thank you very much for watching my video. Bye bye.